हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मेथी मटर मलाई। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी होती है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमको चाहिए 250 ग्राम मेथी। मैंने इसको अच्छे से साफ करके धोकर काट लिया है और उबाल लिया है। एक कटोरी मटर के दाने मैंने इनको भी उबाल लिया है। एक कटोरी काजू का पेस्ट, दो तेज़ पत्ते, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची, लौंग, रिफाइंड ऑयल, आधे चम्मच जीरा, आधे चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन का पेस्ट, आधी कटोरी प्याज का पेस्ट, नमक, एक कटोरी क्रीम। आप मलाई भी ले सकते हैं। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे, उसमें रिफाइंड ऑयल डालें, तेल को हम गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है, उसमें जीरा डालें। हमारा जीरा भुन चुका है, इलायची डालें, तेज़ पत्ते, दालचीनी, लौंग, सबको भूनेंगे। हरी मिर्च, अदरक, लहसुन का पेस्ट डालें। इसको भी लगातार चलाते हुए भूनेंगे। प्याज का पेस्ट डालें, इसको भी भूनेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालें। गैस को मीडियम कर लें और लगातार चलाते हुए मसाले को भूनें। काजू का पेस्ट डालें, सबको एक साथ मिला दें। थोड़ा सा पानी डालें, एक साथ मिला दें। अब हम धनिया पाउडर डालेंगे, काली मिर्च, गरम मसाला, सबको एक साथ मिलाएँगे।
अब हम मसाले में क्रीम डालेंगे और एक साथ मिला देंगे। एक कटोरी पानी डालें, अच्छे से मिलाएँ। अब इसमें मटर मिलाएँ, मेथी, सबको एक साथ मिला दें। गैस को धीमी रखें। देखिए हमारी सब्जी में उबाल आ रहा है। अब हम इसका ढक्कन बंद कर देंगे और पाँच मिनट के लिए धीमी गैस पर हम सब्जी को बनने देंगे। देखिए हमारी सब्जी अच्छे से उबलने लगी है। एक बार चला दें। हमारी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। चलिए उसको हम एक बर्तन में सर्व करते हैं। एक बर्तन लें और गर्मा गर्म सब्जी को सर्व करें। हमारी मेथी मटर मलाई की सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। इसको आप गर्मा गर्म पराठे, नान, रोटी के साथ सर्व करें और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मेरी रेसिपी को फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.